Hello friends, welcome to MAHESHWARI RASOI। आज मैं आपके साथ methi प्याज के पराठे की recipe शेयर करने वाली हूँ। नॉर्मली जब हम मेथी के पराठे बनाते हैं तो मेथी की कड़वाहट की वजह से बच्चे उसे खाना पसंद नहीं करते, लेकिन आप उसमें थोड़ी सी प्याज और थोड़ा सा बेसन मिला दीजिए तो मेथी की कड़वाहट पूरी तरह से दूर हो जाती है और बच्चों को भी ये खाने में अच्छे लगते हैं। recipe अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।
methi प्याज के बहुत ही टेस्टी पराठे बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप नॉर्मल गेहूं का आटा, दो टेबलस्पून सूजी और साथ ही मैंने लिया है एक टेबलस्पून बेसन, जिससे हमारे पराठे बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। एक बंच मेथी जिसे मैंने अच्छी तरह धोकर साफ कर लिया है और एक बड़े साइज का प्याज जिसे मैंने चॉप कर लिया है। और मात्र प्याज डालने से ही हमारे पराठों में से मेथी की जो कड़वाहट है वह पूरी तरह ख़त्म हो जाएगी। और मसालों में हमें ज़रूरत होगी लाल मिर्च और टेस्ट के हिसाब से नमक और हल्का सा कलर देने के लिए हल्दी और पराठों में एक अच्छे टेस्ट के लिए मैंने लिए अजवाइन और ज़रूरत के हिसाब से यूज़ करेंगे कुकिंग ऑयल। चलिए पहले डो लगा लेते हैं। और डो लगाने के लिए हम आटा, सूजी और बेसन को एक बड़े बर्तन में कर लेंगे। इसी में हम ये मेथी डाल देंगे। और मेथी को इस्तेमाल में लाने से पहले मैंने अच्छी तरह धो लिया है और उसे छलनी में रख दिया था जिससे उसका एक्स्ट्रा पानी निकल गया है। इसी में हम ये प्याज डालेंगे और मेथी में भी थोड़ा मॉइस्चर है और प्याज में भी मॉइस्चर है, इसलिए हमें इसमें पानी की बहुत कम ज़रूरत पड़ेगी। सारे मसाले भी इसी में डाल देंगे। अजवाइन को हाथ से हल्का सा क्रश करके डाल देंगे, इससे इसकी पराठों की खुशबू बहुत बढ़ जाती है। और एक टेबल स्पून कुकिंग ऑयल डाल देंगे और अगर आप ऑयल नहीं डालना चाहते तो आप अवॉइड कर सकते हैं। एक बार अच्छे से इन सब चीज़ों को मिला लेंगे और उसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम बिल्कुल जैसे नॉर्मल पराठों के लिए डो लगाते हैं वैसे इसका डो लगाकर तैयार कर लेंगे। और इसमें पानी बहुत कम लगेगा, इस बात को आप ज़रूर याद रखें। और डो हमारा लगकर तैयार हो गया है। हमने आटे में सूजी डाली थी और सूजी को फूलने में थोड़ा सा समय लगता है, इसलिए हम इसे 10 मिनट के लिए हल्की चिकनाई लगाकर रेस्ट होने रख देंगे। और 10 मिनट बाद आप देख सकते हैं कि डो थोड़ा सा सख्त हो गया है क्योंकि हमने इसमें सूजी डाली थी और सूजी अच्छे से फूल चुकी है। अब हम एक तवा लेंगे और उसे गर्म होने के लिए रख देंगे। और बिल्कुल जैसे हम नॉर्मल पराठों के लिए डो लेते हैं उससे थोड़ा सा बड़ा हम इसमें से एक पेड़ा तोड़ लेंगे और हाथों से राउंड करते हुए हम उसे सूखे आटे में लपेट लेंगे और उसके बाद में एक्स्ट्रा आटा इसमें से झाड़ देंगे और नॉर्मल पराठे की तरह ही हम इसे बेल लेंगे। शेप आप अपने मन से दे सकते हैं, आप इसे गोल बना सकते हैं, चकोर बना सकते हैं या ट्रायंगल शेप में बना सकते हैं। और आज मैं ये पराठे गोल बनाने वाली हूँ और बिल्कुल नॉर्मल पराठे की तरह ही हम इसे बेल लेंगे।
paratha हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है और अब हम इसे सेक लेते हैं। मैंने इसे नॉर्मल पराठे की अपेक्षा थोड़ा सा थिक रखा है और तवा भी हमारा गर्म हो चुका है। और बस नॉर्मल गरम तवे को हल्का सा ग्रीस कर लेंगे क्योंकि तवा नॉन स्टिक है और उसके ऊपर हम ये paratha रख देंगे। और paratha एक तरफ से थोड़ा सा ड्राई होते ही हम उसे टर्न कर देंगे और आप देख सकते हैं पराठे में अच्छा कलर आ चुका है। हमारा paratha दूसरी तरफ से भी हल्का सा सिक गया है। एक तरफ से हम इसकी ऑयलिंग कर देंगे। ऑयल आप अपने मन से थोड़ा सा ज़्यादा या थोड़ा सा कम लगा सकते हैं। और बस उसके बाद इसे टर्न कर देंगे और हल्के हाथ से दबाते हुए हम इसे अच्छे से सेक लेंगे। और पराठे को एक्स्ट्रा खस्ता करने के लिए हम एक ट्रिक का यूज़ करेंगे। आप एक चम्मच लीजिए, कुछ ड्रॉप ऑयल की डालिए और हल्के हल्के चम्मच से इस तरीके से पराठे में आप छेद कर देंगे, जिससे जो ऑयल हमने लिया था वो पराठे के अंदर चला जाएगा और paratha ज़्यादा खस्ता हो जाता है और खाने में ज़्यादा टेस्टी लगता है। बस एक बार और टर्न कर देंगे और हल्के हाथ से दबाकर हम पराठे को एकदम अच्छे से सेक लेंगे। और आप देख सकते हैं paratha बढ़िया से सिक कर तैयार हो चुका है। हम इसे अलग प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। आप इस पराठे को हरे धनिया की चटनी, टमाटर सॉस, बटर या आलू की सब्ज़ी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। पिकनिक पे ले जाने के लिए या सफ़र के लिए भी ये एक अच्छा ऑप्शन है। एकदम फटाफट हमारा ये बहुत ही टेस्टी methi प्याज का paratha बनकर तैयार है। recipe अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.